पारिज के मौसम है और किसान बना रहा है नागर खल क्यों भी खेट को खल से जोटना है और उसमें धार जाना है तो चलिए आपको देखाता है किसान नागर बना रहा है खल बना रहा है अब कहते गैए यह हल है और खेट को जोटने के लिए बना रहा है हल को है आपके पास घ्र जमीन है जमीन है आपके पास है तो जमीन भीड़ा लगाते हैं तो उसके लिए हर बना रहे है यह हल त्यार कर रहा है इसको और टेक्टर से नहीं करते हैं तो अभी धानी लगाते हैं अभी नहीं फसल इस समय तो उसी के तैड़ी चर रहा है अभी यह अभी जंद्रा जाता हुआ था उसके बादे धान लगाएंगे तो आपके पास एक हल है वाला बना रहा हो और रहा है एक हल ना देखिए हल बना रहा है यह लकडी से और खेत को हल से जोताई करेंगे और फसा लगाएंगे क्योंकि मौसा माच चुक रहे और उसके बाद बारिस हो जाएगा तो किसांगे काम सुरू हो जाता है कि लिए नगा वह भी समान है जो बनाते हैं इसको हँल कर रहे हैं उसके फसाएंगे यह बन के क्या अब देखिए फसागे अथा वे तो देखिए पूरा हो गया तो कि लगा रहा है इसमें यह फसा रहा है हल्क को कि यह हल्क त्यार हो रहा है अख्यत को जोतने के लिए यह है किसान भाई उडिसा की किसान है हल चला के जिवन अपन गरते हैं और परिवार को भी जिवन अपन चाते हैं और बहुत सुंदर हल बनाया है देखिए हल में सामने में लोहा लगाएंगी है ना और यह हल को जो बन के त्यार हो गया है कि यह फीट कर रहा है हेंडल को हलका अज़िए फीट हो गए हल में इसे फसेगा इसमें यह फसेगा और यहां पर फेल बनेगा बैल रहे यहां पर फेल को चलाएंगे यह तुरूरा तुस्ते हैं हल रह रहेगा और हल चलता है अ कि बुद रहेगा आफे मों अजो हिए कि तरने अजमी पर घ्रशन में झुद के यह में जैमीन इस वक्त हम बुरिशा में हैं गांव सकर्णता कोटपाड और यहां पे कार्पेंटर भाई है जो नागर बना रहा है हल बना रहा है वह देखा रहे हैं आपको किसान है और साथ में कार्पेंटरी भी करता है से स्मपर कर सकते हैं नांगर बनाना हो रहा हैं में रौठ Compass आपकी करते हैं म कार्पेंटरी इस में भाई नवार आई तो ऑच्छ लगेगा क्योंगि किसान फाइप क्राम देंगे आगे oured अगे बरते हैं आपको कप से करते हैं हैं कारपेंटरी गाम बहुत साल 멋있 है है और क्या बना लेते हैं अपने हातों से हैं इस तरह से कांटरी की काम करते हैं नागारी करते हैं सोफा वफा सभी बच्चीज बना लेते हैं कि राप भी बनाते हैं सब काम करते हैं